Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ काले चने के कबाब की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो कबाब बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि काले चने को रात भर के लिए या फिर चार से छः घंटे तक पानी में भिगो कर रखेंगे और जब यह अच्छे से फूल जाएँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, तब हम इसे पीस कर इसका बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर पेस्ट हमारा एकदम रेडी है। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे, जैसे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक से डेढ़ चम्मच के करीब हम इसमें कुटा हुआ अदरक और लहसुन ऐड करेंगे। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। अब इसके बाद हम इसमें एक चम्मच बारीक कटे हुए पुदीना के पत्ते ऐड करेंगे। इसके साथ ही हम इसमें तीन से चार चम्मच के करीब बारीक कटे हुए धनिया के पत्ते डालेंगे। फिर हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे एक चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। एक चम्मच हम इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच या स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि जो भी हमने मसाले इसमें डाले हैं वो चने में अच्छे से मिल जाएं। और आप चाहें तो यहाँ पर इसमें और भी सब्जियाँ जैसे कि गाजर और शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, या फिर उबले हुए आलू और पनीर भी डाल सकते हैं, जैसा भी आप पसंद करते हैं आप इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप उबले हुए आलू या पनीर इसमें डाल रहे हैं तो इसमें बाइंडिंग के लिए कॉर्नफ्लोर, मैदा या चावल का आटा, ब्रेड ऐसा कुछ ज़रूर डाल दें, जिससे अच्छे से बाइंड हो जाए। नहीं तो क्या होगा कि जब आप इसे तेल में फ्राई करेंगे तो कबाब फटने लगेंगे और इनमें तेल भर जाएगा। तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। और यहाँ पर सारी चीज़ें जो हैं अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो हम क्या करेंगे कि हाथ को अच्छे से साफ़ कर लेंगे और हथेली पे एक से दो चम्मच तेल लगाकर अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। इसके बाद एक से डेढ़ चम्मच के बराबर मिश्रण हाथ पे लेंगे और इसे अच्छे से हाथों के बीच में रोल करके चपटा कर लेंगे। किनारों से भी सेप देते हुए चिकना कर लेंगे, जिससे कि किनारे जो हैं वो फटे नहीं। तो आप देख सकते हैं कबाब जो है आसानी से बनकर तैयार हो रहे हैं, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आ रही है। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि चने को पीसते समय इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं ऐड करेंगे, नहीं तो जो मिश्रण है वो गीला हो जाएगा तो कबाब जो है आसानी से बनेंगे नहीं। ये आसानी से पिस जाते हैं, इसमें पानी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आप ऐसे सारे कबाब बनाकर रेडी कर लीजिए। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये कबाब जो है बनकर तैयार हो रहे हैं।
तो ऐसे ही हम सारे कबाब जो है बनाकर पहले तैयार कर लेंगे। तो कबाब जो है बनकर एकदम तैयार हैं। अब हम क्या करेंगे, इन्हें तेल में फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए तेल को पहले मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, हम इसमें एक एक करके कबाब ऐड करते जाएंगे। अब यहाँ पर कबाब को फ्राई करते समय एक बात का ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो सारे कबाब ऐड करने के बाद हम इसे 30 से 40 सेकंड तक इसे ऐसे रहने देंगे, जिससे कि ये थोड़ा सा सेट हो जाए। और जब ये थोड़ा सा सेट हो जाएंगे तब हम इन्हें पलट देंगे और दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ऐसे ही हम इन्हें पलटते हुए लगभग 3 से 4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे, जिससे कि कबाब जो है वो अंदर से अच्छे से पक जाएं और साथ ही बाहर से एकदम क्रिस्पी और कुरकुरे बने। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कबाब का कलर जो है एक तरफ से अच्छे से चेंज हो गया है। तो अब हम इन्हें पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। अगर आप इन्हें डीप फ्राई नहीं करना चाहते तो आप इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, या फिर तवे पर 1 से 2 चम्मच तेल डालकर इसे ऐसे टिक्की की तरह भी पका सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे कबाब जो हैं अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों तरफ से बढ़िया सा कलर आ गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को एकदम धीमा कर देंगे और इन्हें एक एक करके तेल से निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हमारे कबाब का जो पहला बैच है वो फ्राई हो चुका है। तो जो बाकी के बचे हुए कबाब हैं उन्हें भी हम तेल में डालकर फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से पहले हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इन्हें भी मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। और जैसे ही ये जो कबाब हैं ये एक तरफ से अच्छे से पक जाएंगे तब हम इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कबाब बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। तो यहाँ पर हमारे दूसरे बैच के भी कबाब जो हैं अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इन्हें भी तेल से छान कर निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इन्हें चाय, टोमेटो सॉस, चिली सॉस या किसी भी होममेड चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये सभी के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो आप ये कबाब की रेसिपी बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे कि नई वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें।